Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं Belt blouse ki full Stitching बताने जा रही हूँ। तो इसकी कटिंग का video मैं पहले ही शेयर कर चुकी हूँ, उसका लिंक मैं आपको आई बटन पर दे दूँगी। सबसे पहले मैं बैक पार्ट की स्टिचिंग करना बताऊंगी। तो देखिए, ब्लाउज़ का जो मेन कपड़ा है उसका जो सीधा वाला साइड है उसको हम ऊपर रखेंगे और उसके ऊपर हम अस्तर वाले कपड़े को रखेंगे। तो अच्छे से पहले मेन कपड़े को बराबर में बिछा लेना है और उसके ऊपर बराबर में मिलाते हुए हम अस्तर वाले कपड़े को भी रखेंगे और इस तरीके से देखिए पिन से उसको सेट कर लेना है। तो दोनों साइड का कपड़ा बराबर में करते हुए और पहले पिन से सेट कर लेना है। नीचे से भी बराबर होना चाहिए और साइड से भी कपड़ा बराबर होना चाहिए। मेन कपड़ा जो एक्स्ट्रा होगा उसको बाद में कटिंग कर देना है। तो यहाँ देखिए, यहाँ मैं पिन से मैं सेट कर ली हूँ। अब मैं सबसे पहले नीचे कमर का सिलाई लगाऊंगी। तो देखिए, यहाँ से मैं कमर पर नीचे मैं सिलाई लगा रही हूँ। नीचे का सिलाई लगाने के बाद देखिए अब हम क्या करेंगे, अस्तर वाले पार्ट को हम दूसरे वाले साइड पलट देंगे और एक सिलाई हम अस्तर के ऊपर लगा लेंगे। ये सिलाई हम फिनिशिंग के लिए लगाते हैं। तो यहाँ मैं एक सिलाई अस्तर के ऊपर भी मैं लगा ली हूँ। अब हम अस्तर को फिर ब्लाउज वाले पार्ट पर दूसरे वाले साइड पलट करके और अच्छे से पहले हम पिन से सेट कर लेंगे। चार पांच जगह पिन लगा करके उसको सेट कर लेना है और उसके बाद से साइड से सिलाई लगाते हुए हम ऊपर तक आएंगे। आर्म होल के साइड से सिलाई लगाते हुए ऊपर शोल्डर का सिलाई लगाना है, फिर पूरे नेक में सिलाई लगा लेना है। यहाँ मैं तुरपाई वाला नेक बनाऊंगी तो यहाँ मैं इस तरीके से मैं सिलाई लगा रही हूँ। अगर आप पलटना चाहते हैं तो जब कमर पर सिलाई लगाएंगे उसी टाइम नेक पर भी सिलाई लगा लेंगे और फिर साइड से हम उसको पलट कर सीधा कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ मैं चारों साइड में सिलाई लगा ली हूँ और सिलाई लगाने के बाद पिन को निकाल लेना है और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है साइड में या नेक पर उसको कटिंग करके निकाल देना है। अच्छे से फिनिशिंग के साथ कटिंग करना है। तो इसमें जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको मैं कटिंग कर ली हूँ। अब इसमें टक्स लगाना है। तो देखिए एक साइड से कपड़े को बीच सेंटर तक फोल्ड कर लेना है और फिर लंबाई में फोर इंच का निशान लगा करके मैं यहाँ दोनों साइड का मैं टक्स लगा ली हूँ। अब ब्लाउज़ का फ्रंट पार्ट में स्टिच करूँगी। तो देखिए पहले यहाँ से कट कर लेना है और बीच से कट करने के बाद देखिए अब हम इसको भी दोनों को एक साथ अटैच करेंगे, अस्तर वाले कपड़े को और मेन कपड़े को। तो इसमें नीचे से पलटना नहीं है, तो इसमें जो मेन कपड़ा रहेगा उल्टा वाला साइड उसका हम ऊपर रखेंगे और उसके ऊपर हम अस्तर वाला कपड़ा रखेंगे और फिर चारों साइड से सिलाई लगा करके दोनों को एक साथ अटैच कर लेना है। तो एक पार्ट में अटैच कर ली हूँ, बीच में एक जगह मैं पिन से सेट कर ले रही हूँ।
अपने कंफर्टेबल के लिए बीच में मैं पिन से सेट कर ली हूँ। आप चाहें तो इसको सुई की सहायता से भी आप किनारे किनारे सिलाई लगा सकते हैं, अगर आप मशीन से सिलाई नहीं लगा पा रहे हैं तो। देखिए इसमें का भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको मैं कटिंग करके निकाल दी हूँ। अब इसमें टक्स का सिलाई करना है तो एक पार्ट में मैं टक्स का निशान लगाई थी, उस निशान को डार्क कर लेना है और डार्क करने के बाद दूसरे वाले पार्ट्स को उसके ऊपर रखना है और अच्छे से हाथ से दबाना है तो दूसरे वाले साइड भी निशान बन जाएगा। उस निशान को डार्क करके और फिर हम टक्स का सिलाई लगाएंगे। तो देखिए यहाँ मैं टक्स का सिलाई लगा रही हूँ। नीचे वाले टक्स में हम थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा पकड़ते हैं और देखिए स्टार्टिंग में और लास्ट में हम सिलाई को डबल करेंगे ताकि टक्स वाला सिलाई खुले नहीं। और बाकी जो तीन टक्स है उसमें हम एक बराबर कपड़ा मार्जिन रखते हुए फिर हम टक्स का सिलाई लगाते हैं। और चारों टक्स में सिलाई को स्टार्टिंग में और लास्ट में डबल करना है, ठीक है। अगर डबल नहीं करेंगे तो फिर वहाँ से सिलाई खुलना स्टार्ट हो जाता है, इसीलिए दोनों साइड सिलाई को डबल कर लेते हैं। तो देखिए मैं एक पार्ट में मैं टक्स लगा ली हूँ, सेम इसी तरीके से दूसरे वाले पार्ट में भी टक्स लगाना है। पहले नीचे वाला टक्स लगा लेना है, फिर बाकी जो तीन टक्स है उसको भी स्टिच कर लेना है। जैसे मैं पहले वाले पार्ट में मैं बताई थी कि टक्स वाला सिलाई स्टार्टिंग में और लास्ट में डबल करना है, तो सेम उसी तरीके से दूसरे वाले पार्ट में भी कर लेना है। यहाँ मैं दोनों पार्ट में रेडी कर ली हूँ टक्स दे करके। अब मुझे नीचे का बेल्ट तैयार करना है। तो देखिए बेल्ट वाला जो मेन कपड़ा है उसको भी बीच सेंटर से कट कर लेंगे और दोनों सीधा वाला साइड देखते हुए हम यहाँ बेल्ट अटैच करेंगे, यानी कि अस्तर वाले कपड़े को और मेन कपड़े को। तो देखिए इसमें जो मेन कपड़ा है उसको हम सीधा रखेंगे, यानी कि सीधा वाले साइड की तरफ हम अस्तर वाला कपड़ा रखेंगे और दोनों का सीधा वाला साइड मिलाते हुए रखना है और इसमें पलटना है नीचे से। तो अस्तर वाले कपड़े को दूसरे साइड करते हुए एक सिलाई अस्तर के ऊपर लगा लेना है। दोनों पार्ट में मैं सेम एक ही तरीके से मैं सिलाई लगा रही हूँ। और फिर अब अस्तर वाले कपड़े को मेन कपड़े के ऊपर पलटते हुए तीन साइड से सिलाई लगा करके दोनों कपड़ों को एक साथ अटैच कर लेना है। और इसमें भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसको कटिंग करना है। तो अच्छे से पहले कपड़े को बराबर में मिलाते हुए हम दोनों को एक साथ अटैच कर लेंगे और अटैच करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कटिंग करके निकाल देंगे। देखिए दूसरे वाले पार्ट में भी मैं जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको मैं कटिंग कर रही हूँ। अब हम इसको ऊपर वाले पार्ट में अटैच करेंगे। तो देखिए जो चौड़ा वाला जो साइड होता है उसको हम सामने के साइड, यानी कि जहाँ हुक पट्टी और आई पट्टी अटैच करते हैं उधर रखते हुए हम इसमें अटैच कर लेते हैं। किनारे से जो एक्स्ट्रा होगा उसको कटिंग कर देना है और सेम उसी तरीके से देखिए दूसरे वाले बेल्ट को भी अटैच कर लेना है।
इसमें भी लास्ट में जो एक्स्ट्रा कपड़ा हो रहा है उसको कटिंग कर देना है। अब हम दोनों पार्ट के शोल्डर को अटैच करेंगे, बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट। तो अच्छे से बराबर में मिलाते हुए दोनों साइड के शोल्डर को अटैच कर लेना है। शोल्डर अटैच करने के बाद देखिए इसमें हम पहले हुक पट्टी और आई पट्टी को अटैच करेंगे, फिर स्लिप्स को अटैच करेंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ जो पतला वाला पट्टी होता है उसमें मैं सिर्फ अस्तर वाला मैं कपड़ा ली हूँ, इसको अंदर के साइड फोल्ड करके सिलाई लगाना होता है। तो इस पट्टी को हम जब अटैच करते हैं तो ब्लाउज़ के सीधे वाले साइड में रख करके अटैच करते हैं और उल्टे वाले साइड उसको पलट करके और फिर सिलाई लगा लेते हैं। जब हम चौड़ा वाला पट्टी अटैच करते हैं तो उसको हम उल्टा वाला साइड रखेंगे और फिर हम उसको अटैच करेंगे। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, ऊपर से फिनिशिंग के लिए फोल्ड कर लेना है, ऊपर से और नीचे से दोनों साइड से फिनिशिंग के लिए दोनों पट्टियों में पहले फोल्ड कर लेंगे, फिर हम अटैच करेंगे। तो देखिए अब हम इसको सीधा वाले साइड की तरफ पलट लेंगे और इसमें बीच सेंटर से पलटना है, यानी कि दोनों साइड कपड़ा एक्स्ट्रा होना चाहिए। ठीक है, देखिए इस तरीके से जो पतला वाला पट्टी अटैच करते हैं उसको तो हम पूरा ही अंदर के साइड फोल्ड कर देते हैं, लेकिन इसमें हम पूरा फोल्ड नहीं करते हैं, बीच सेंटर से फोल्ड करते हैं। तो यहाँ मैं दोनों पट्टी को मैं अटैच कर ली हूँ, हुक पट्टी और आई पट्टी। अब इसमें गले पट्टी को मैं अटैच करूँगी। तो देखिए गले पट्टी के लिए मैं इस तरीके से तिरछे में मैं यानी कि उरे पट्टी की मैं कटिंग कर ली हूँ। देखिए एक बार मैं कटिंग करके आपको दिखा रही हूँ। 1.5 इंच इसकी चौड़ाई रखना है और इस तरीके से देखिए तिरछे में कट कर लेते हैं। कट करने के बाद सारे पट्टियों को एक साथ अटैच करते हैं। तो यहाँ मैं दो पट्टी मैं कट कर रही हूँ और देखिए दोनों को मैं अटैच करके आपको दिखा रही हूँ। देखिए इसमें का जो कोन होता है, यानी कि देखिए ऐसे तिरछे में इसकी कटिंग गई है, तो एक पार्ट का जो ऊपर वाला कोन है उसको हम ऊपर रखते हैं और दूसरे वाले का नीचे के साइड रखते हैं। दोनों को अच्छे से बराबर में मिलाते हुए रख करके और फिर हम सिलाई लगा करके दोनों को जोड़ लेते हैं। तो यहाँ मैं एक पट्टी में अटैच कर ली हूँ, एक पट्टी और मैं आपको अटैच करके दिखा रही हूँ। इसमें जो कोन होता है एक नीचे के साइड होता है और एक ऊपर के साइड होता है, तो दोनों को एक दूसरे के अपोजिट रखना है। देखिए एक कोन हम ऊपर रखेंगे और दूसरे वाले पार्ट का जो कोन है उसको हम नीचे रखेंगे और इसी तरीके से बराबर में रखते हुए सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ मैं ऐसे ही सारी पट्टियों को जोड़कर मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब इसको गले पर अटैच करना है तो सामने के साइड से यानी कि स्टार्टिंग में हम पहले पट्टी को बराबर कर लेंगे और अंदर के साइड पहले फोल्ड करेंगे फिनिशिंग के लिए, फिर पट्टी को डबल में फोल्ड करते हुए पूरे नेक पर सिलाई लगाना है। तो अच्छे से पहले हम पट्टी को बराबर में फोल्ड कर लेंगे और फिर दोनों को एक साथ मिलाते हुए यानी कि बराबर में रखते हुए पूरे नेक में हमको सिलाई लगा लेना है। राउंड में घुमाते जाएंगे पट्टी को और फिर सिलाई लगाते जाएंगे। तो अच्छे से फिनिशिंग के साथ पूरे नेक में सिलाई लगा लेना है।
लास्ट में भी हम पट्टी को जैसे स्टार्टिंग में हल्का सा कपड़ा अंदर के साइड फोल्ड किए थे, वैसे लास्ट में भी हमको थोड़ा सा कपड़ा अंदर के साइड फोल्ड कर लेना है। देखिए इस तरीके से। और उसके बाद से देखिए अंदर के साइड से थोड़ा सा जो कपड़ा एक्स्ट्रा निकला होगा उसको कटिंग करके पहले बराबर कर लेना है। फिर देखिए अगर आप पाइपिंग बनाना चाहते हैं तो इसको फोल्ड करके आधा फोल्ड करते हैं और फिर पाइपिंग बना लेते हैं। मैं यहाँ पाइपिंग नहीं बनाऊंगी, मैं इसको तुरपाई करूंगी। तो अभी मैं यहाँ मशीन से मैं सिलाई लगा रही हूँ। जब मैं तुरपाई कर लूँगी फिर इस सिलाई को मैं खोल दूँगी। तो अच्छे से फिनिशिंग के साथ जो गले पट्टी को मैं अटैच की हूँ उसको अंदर के साइड फोल्ड करते हुए और सिलाई लगा लेना है। और जब तुरपाई करेंगे फिर इस सिलाई को खोल लेंगे। तो यहाँ मैं पूरे नेक में मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब इसमें स्लिप्स को अटैच करना है। तो देखिए यहाँ मैं स्लिप्स रेडी कर ली हूँ। इसमें जो हम शेप की कटिंग करते हैं उसको हम फ्रंट पार्ट के साइड रखते हैं। तो देखिए वहाँ मैं निशान बना ली थी, यानी कि मैं उधर के साइड में एस जैसा मैं लिख ली हूँ उसको मैं फ्रंट पार्ट के साइड में रखी हूँ। और देखिए सेंटर से इसको अटैच करना होता है। और यहाँ मैं सिलाई को डबल कर ले रही हूँ। तो एक साइड का मैं स्लिप्स अटैच कर ली हूँ। सेम इसी तरीके से दूसरे वाले साइड का भी स्लिप्स हम अटैच कर लेंगे। उसके बाद यहाँ फिटिंग का सिलाई लगाएंगे। तो फिटिंग का सिलाई लगाने के लिए देखिए फिनिशिंग के लिए कैसे लगाते हैं। पहले हम सीधा वाले साइड से एकदम हल्का सा कपड़ा पकड़ते हुए सिलाई लगा लेते हैं। फिर इसको पलट करके उल्टा वाले साइड से हम पहले अपने फिटिंग के अनुसार यहाँ निशान लगाते हैं। निशान लगाइए या फिर जो भी आपका ब्लाउज़ का नाप है उसको रख करके इस तरीके से पहले निशान लगा लीजिए। नीचे का भी निशान लगा लेना है कमर का, और फिर इसी निशान पर सिलाई लगा लेना है। तो देखिए अच्छे से निशान के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। ये सिलाई लगाने के बाद एक बार और मैं सिलाई लगाऊंगी। यहाँ मैं सिलाई को डबल कर ले रही हूँ। तो दोनों साइड सेम इसी तरीके से फिटिंग का सिलाई लगा लेना है। अब दूसरे वाले साइड का मैं फिटिंग का सिलाई लगाऊंगी। इधर मैं स्लिप्स को मैं अटैच कर ली हूँ। स्लिप्स कभी भी अटैच करते हैं तो बीच सेंटर से यानी कि शोल्डर के पास से अटैच करते हैं तो उसकी फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी आती है। तो देखिए यहाँ मैं पहले सीधा वाले साइड से मैं सिलाई लगा रही हूँ फिटिंग वाला। अब इसको पलट करके उल्टा वाले साइड से दूसरे वाले साइड का जो मैं सिलाई लगाई हूँ उसी को रख करके यहाँ मैं निशान बना लूँगी। अच्छे से पहले दोनों कपड़े को बराबर में मिलाते हुए फोल्ड कर लेना है और फिर देखिए ऐसे निशान बनाना है और उसी निशान के ऊपर सिलाई लगा लेना है। यहाँ भी मैं सिलाई डबल करूँगी तो एक सिलाई और मैं लगा ले रही हूँ।
ये सिलाई लगाने के बाद देखिए ब्लाउज की full Stitching अब ये हो चुकी है, ब्लाउज रेडी हो गया है। इसमें अब तुरपाई करना है और हुक और आई बनाना है। तो जब हम तुरपाई करेंगे तो इसकी फिनिशिंग देखने में ज़्यादा अच्छी लगेगी। देखिए इस तरीके से अच्छे से फिनिशिंग के साथ तुरपाई कर लेना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.